मम्य जायका में आपका स्वागत है आज की हमारी इस्पिसल रेसिपी है गुजरात एमदाबाद की मुसलिम साधियों में बनने वाला इस्पेसल दाल गोस्थ और चाणे की दाल का पुलाव बहुत जादा टेस्टी लगता है और बहुत आसानी से घर में बन जाता है इस रेसिपी के बीच में मैं आपको एक ऐसी सिक्रेट चीज बताऊंगी जो बट्यारे डालते तो हैं लेकिन किसी को भी बताते नहीं है और उसी चीज से डाल गोस्त में वैसा ओरिजनल बट्यारे जैसा फ्लेवर आता है आपने कभी नौटिस किया होगा कि आप इस तरह की डाल बनाते तो आपको ऐसा फ्लेवर नी आता लेकिन मैं गारंटी देती हूं कि आगर आपने मेरे तरीके से इस तरह से डाल गोस्त और पुलाव बनाया तो आपको बिल्कुल भट्यारे जैसा ही तेश्ट आएगा यह देखिए कितना बढ़िया लग रहा है पुलाव के साथ दाल को मिस्ट करके और खाए चलिए इस्टार करते हैं इसकी सामगरीश प्रकार है मतन दाल गोस्त बनाने के लिए सबसे पहले हम गोस्त को गलाएंगे यह मैंने 200 ग्राम मतन का गोस्त लिया ए एक टीस्पूर नमक है और एक प्याज है इसको रफली चॉप कर लिया है एक कुकर में इन सब को हम डाल देंगे इसमें गीलास पानी डाल देंगे यह मैं अमदाबाद के शादियों में बनने वाले दाल गोस्त और पुलाव की रेसिपी बना रही हूं इसके लिए बट्या एक सिटी आने तक हमें फ्लेम को आहिए रखना है और बाद में पांस से छे सिटी आने तक गेस के फ्लेम को स्लो रख यह कुकर की पांस से 6 सिटी हो चुकी है और कुकर को भी हमने अपने आपी ठंड़ा होने दिया अब हम इससे चैग करेंगे यह देखिए मटन अच्छे से गल चुका है एक बावल में ट्रांसफर करेंगे आपको बिलकुल भट्यारे जैसी दाल बनानी हो तो आप मटन चर्बी वाला ले या फिर उसमें अलग से इस तरह की चर्बी डाल दे क्योंकि भट्यारे जो शादियों में दाल गोस्त और पुल अगर आपको ऐसा टेस्ट चाहिए तो आप चर्बी जरूर डालें मैंने कटोडी को एक बड़े बावल में ट्रांसफर कर दिया इसके उपर हमें एक और कटोडी रखेंगे इसके उपर जलतावा कोईला डालेंगे कोईली के पर थोड़ा सा देशी गी डालके धुंगार कर दिया है वैसे तो शादियों में जो डाल गोस्त बनता है वह औरीजनल टेने की डाल का इन दूसरी दालों का नहीं बनता है इसको मैंने तीन से चार गंटे पहले बिगो दिया था इसका सारा पानी निकाल लिया अब हम इसमें एक गिलास पानी डालेंगे और इस दाल को एक नमक डाला एक छोटी चमच अद्रक और लसन का पेश ले यह भी थोड़ा ही डालना है हाफ टीस्पुन हल्दी डालेंगे और तीन से चार हरी मिर्ट डालेंगे कुछ बुंदे घी के डालेंगे ताकि दाल उफन के कुकर से बाढ़ना है इन सब को मैं अच्छे से मिला लेन कषे टीनगे राटना ही होना चाहिए जतने अम पुलाओ की तेयारी कशना है कर लेते यह मैंने शेला राइस स्ब्सक उपनीने गनणे के पाणी हमने उफना भीका करना दfecture भीक हमाने पानी ब्ली और यह अज जरू um पर रिजी भी बन जाएंगे यह मैंने एक कुकर लिया है इसमें चार से पांच टेबली स्पून तेल डालेंगे इसमें थोड़ा तेल ज्यादा ही डलता है कुछ खड़े गर्म असाले डालेंगे यह एक टीस्पून सफेज जीरा है एक टीस्पून सहा जीरा है जिसे काला जीरा भी कहते हैं और दो बड़ी वाली इलाइची है इसे डाल देंगे एक तेज पत्ता एड़ करेंगे, तीन टुकड़े दाल चीनी के ऐसे भी एड़ करेंगे, चार से पांच लॉंगे इससे डालेंगे, और आठ दस काली मिर्चे इससे भी डाल देंगे, खड़े गराम मसालों को वराबर से तरकने देंगे, ताकि इसके अंदर का जो फ्लेवर ह एक बड़ी साइब की तयाज है, इसको मैंने पतला पतला और लंबा काट लिया एड़ करेंगे, प्याज को मैं लाइट ब्राउन होने तक बूनना है, यह देखिए प्याज हल्की सी ब्राउन हो चुकी है, मेरे पास पहले से ही प्याज का विरस्ता करा हुआ है, इसके इसका विरस्ता बना ले, अब हम इसमें एक टेबल इस्पून भरके अद्रक और लसन का पेश जालेंगे, इसे हमें दो तीन मिनट के लिए अच्छे से भूनना है, एक टेबल इस्पून पानी एड़ करें, ताकि एक क्या जले नहीं, लसन अद्रक के साथ हम चार से पांश इसके लिए बूनना है, मसाले बून चुके, अब हम इसमें पानी एड़ करेंगे, हमने दाल और चावल मिला के 500 ग्राम लिया, इसके लिए अब हम इसमें 600 ग्राम पानी एड़ करेंगे, क्योंकि हम इसको कूकर में बना रहे हैं, अगर आपने इसमें ज्यादा पानी हो जाएंगे, यानि एकदम से गल के मेल्ट हो जाएंगे, इसके लिए थोड़ा ही पानी एड़ करें, एक टेबली स्पून भर के नमक डालेंगे, नमक आप अमने तेस्ट के मुताबिक ले ले और इसमें भीगीवी चने की डाल एड़ कर देंगे, डाल को हम 3-4 मिनट तक पकाएंगे, क्योंकि हम कुकर में बना रहे हैं और ज्यादा तर दाल, अजर हम चामल के साथ दालते तो वह कच्ची रह जाती है, इसके लिए पहले हम दाल को गलाएंगे, थोड़ी सी गलानी है, 30-40 परसेंट, तीन-4 मिनट हो चुके है, दाल थोड़ी सी नरम हो चुकी है अब हम इसमें चामल एड़ करेंगे, इसमें हाफ टी स्पून मैजी गारो मसाला एड़ करेंगे, इससे पुलाओ में बहुत बड़ी अखुसबू आईगी और बहुत अच्छा टेस्ट भी आएगा, ज्यादा ना डाले हाफ टी स्पून ही डाले, इसको यह बारा बार से मि निकाल दे, इसका दुआ खतम हो चुका है, अब हम इसे गैस पर रखेंगे, और कम से कम 10 मिनाट तक slow flamper हम इसे पकाएंगे, कि मसालों का सारा फ्लेवर डाल और चावल के अंदर आजाए, यह देखिए, डाल अच्छे से गल चुकी है, इसको हम अच्छे से गोड़नी से हमें डाल को इतना गोड़ना है कि हमें पता भी न चले, कि डाल किस चीज की है, यानि इसमें कोई भी कणी या अखी डाल नहीं रहनी चाहिए, यह देखिए, डाल अच्छे से गोड़ गई है, अब हम इसमें गोस्ते एड़ करेंगे, एक कब जितना पानी डालेंगे, इनक वो चीज है मतन की चर्भी बढ़ यारे लोग उससे डालते है Colorado की लेकिन उसे कभी बताते नहीं इसके लिए अगर आपको वैसे ही तेस्ट चाहिए तो मतन की चर्भी ज़रूर डाले इसका त्री उपर दिया और इसको अब दाल के कुकर को गैस के ओपर एंगे ओने अब ने प्याज लिए इसको रफली चॉप कर लिया विश से पच्चीश कली लसन की हैं और एक तीस्पून भरके जीरा है इन सबको हमें चॉपर में करना है यह आप चाहित हो हैं हमाम दस्ते में भी इसको कूड सकते हैं यह देखिए लसन प्याज और जीरो को मने अच्चे से चॉप कई लेंगे लेकिन एक को मैं गोल गुल कि डालूंगी और 1 टामाटஸ नहीं चॉप करने देखिए हमने टामाटर को भी छॉप कर लिया, गैस का फ्लेम ओन कर दिया और इसके उपर एक कड़ाई रखिए, कड़ाई में हम चार से पांच टेबल स्प्रेंगे, चॉप की आवा, प्याज, लसन और जीरा दाल देंगे, इन सब को हमें मीडियम फ्लेम पे अच्छे से ब् तामाटर को अच्छे से बून लेंगे, एक दो मीनट के लिए, इसके अंदर कवाटा टीस्पून हल्दी डालेंगे, थोड़ी डालनी है, दो टीस्पून धनिया पाउडर, और एक टीस्पून फुल बरके लाल मिज डालेंगे, थोड़ा सा पानी एट करेंगे, एक दो टे तक इसे बुनते रहे, पांच मिनट हो चुके है, और मसाला अच्छे से बुन चुका है, यह देखिए मसाले ने तेल छोड़ दिया, यह देखिए डाल में भी अच्छा सा उबाल आ चुका है, अब हम इसमें यह बुनावा मसाला डाल देंगे, इन सबको भी हमें 4-5 मिनट के लिए अच्छे से पकाना, ताकि मसालों का सारा फ्लेवर दाल और गोस्त में आ जाए, पांच मिनट हो चुके है, और मसाला डाल में और गोस्त में अच्छे से मेल्ट हो चुका है, यानि मिक्स हो चुका है, यह देखिए, अब हम इसमें हरा धनिया और पुदीन आयट कर इसको मैंने गोल-गोल काक के डाला यह भी डालिए डाल में इस तरह के टामाटर बहुत अख्य लगते हैं आप अब गयास का फलेम ओफ कर देंगे और लास्ट में इसमें मैजी गरम ऐसाला डालेंगे अगर आपके पास magic गार्ममसाला नहीं हो तो आप दाल गोष्ट का मसाला होता है वो भी डाल सकते हैं देकित मैजि गार्ममसाले में वो सारे तेस्ट आ ज़ाते हैं जो दाल गोष्ट के मसाले में होते हैं इसके लिए ऐड करयो हो एक तीस्पून फुल भर के डाले इसको हलके से मिला ले अब हम इसे सर्व करते हैं यह देखिए हमारा बट्यारा इस्टाई डाल गोस्त और पुलाओ बिलकुर शाधियों जैसा आप इसे एक बार जरू ट्राई कीजिए आपको सच में यह रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी और बहुत मज़ा भी आएगा आ कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलिए फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ